Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community में एक बार फिर से स्वागत है। मैं धीरज यादव यहाँ पे आज आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ एफटीआर सीरीज़ का पार्ट थ्री। जी हाँ, यानी कि हम बात कर रहे हैं रीजनिंग के सेक्शन में एफटीआर सेशन का पार्ट थ्री के बारे में। जैसा कि आपको थंबनेल में मेंशन किया गया है आज के टॉपिक्स, लेकिन यहाँ पे हम फिर से एक बार ओवरव्यू करेंगे टॉपिक्स के बारे में। तो आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं रक्त संबंध यानी कि ब्लड रिलेशन, दिशा और दूरी यानी कि डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, बैठक व्यवस्थीकरण यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट और पहेली यानी कि पजल पर बेस्ड क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं आज की पार्ट का क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन नंबर वन आपको आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है और इससे पहले कि हम क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करें, हम ब्लड रिलेशन पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को यहाँ पे डिस्कस करना चाहेंगे। तो यदि हम बात करें यहाँ पे ब्लड रिलेशन की, तो आपके एग्जाम में इस पर्टिकुलर चैप्टर से तीन प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। हम उन तीनों ही प्रकार के प्रश्नों की अगर बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे फैमिली ट्री या फिर puzzle form of blood relation की। फैमिली ट्री या फिर इसको आप puzzled form of blood relation के नाम से भी जानते हैं। दूसरा अगर हम बात करें तो हम लोग पॉइंटेड ब्लड रिलेशन, जो कि जनरली आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। और यदि हम तीसरा बात करें तो coded form of blood relation यानी कि कोड फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन तीन प्रकार के प्रश्नों को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इन तीनों ही प्रकार के प्रश्नों को वन बाय वन करके हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम टाइप्स ऑफ क्वेश्चन पे आएँ, हम ब्लड रिलेशन पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की भी चर्चा करेंगे, तो इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे अगर ब्लड रिलेशन पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की, तो बेसिकली आपको एग्जाम में तीन जनरेशन तक के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सबसे पहली चीज़ ये आपको मान लेना है कि किसी का भी नाम से उसका जेंडर आप डिसाइड नहीं कर सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे हम कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पे रिलेशंस को शो करने के लिए कुछ सिंबल्स का यूज़ करेंगे। जैसे कि ये आपको एक स्ट्रेट एरो दिखाई दे रहा है जो कि क्या करेगा, सेम जनरेशन के रिलेशंस को रिप्रेजेंट करेगा। और यहाँ पे सेम जनरेशन में आपको मिलेंगे या फिर ब्रदर या फिर सिस्टर, यानी कि ब्रदर या फिर सिस्टर के रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इस तरीके से एक स्ट्रेट एरो का यूज़ करते हैं। फिर हम यूज़ करते हैं इस प्रकार के एरो का, यानी कि एक जनरेशन ऊपर में जो आपको बंदा मिलेगा वो या तो मदर या फिर फादर, यानी कि माता या फिर पिता। फिर हम यूज़ करते हैं यहाँ पे डबल एरो का। डबल एरो से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं किसको, तो डबल एरो से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं मैरिड कपल्स को, यानी कि हम लोग किसको रिप्रेजेंट करते हैं, मैरिड कपल, यानी कि विवाहित जोड़े को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग डबल एरो से। यानी कि इधर अगर आपका हस्बैंड है तो इधर क्या हो जाएगी, वाइफ, और अगर इधर आपकी वाइफ है तो इधर क्या हो जाएगा, हस्बैंड। क्लियर? यानी कि अगर हम बात करें इधर ब्रदर है तो इधर आपका ब्रदर हो सकता है, दो भाई एक साथ हो सकते हैं लेकिन दो हस्बैंड एक साथ नहीं होंगे, यानी कि इधर हस्बैंड है तो इधर वाइफ का रिलेशन होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हम लोग सर्कल या फिर माइनस के साइन से रिप्रेजेंट करते हैं किसको, फीमेल कैंडिडेट्स को। किसको, फीमेल कैंडिडेट्स को, यानी कि परिवार की महिला सदस्य को हम लोग किसको आ, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, सर्कल या फिर माइनस के साइन से। और हम लोग परिवार के मेल सदस्य यानी कि पुरुष सदस्यों को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, हम लोग प्लस या फिर स्क्वायर के साइन से क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। हम लोग इन साइन का यूज करके स्ट्रक्चर तैयार करेंगे और उस स्ट्रक्चर से हम लोग क्या करेंगे, आंसर ड्रॉ करेंगे। क्लियर? तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। अब हम लोग फटाफट क्वेश्चन में दी गई इंफॉर्मेशन के आधार पर क्या करेंगे, स्ट्रक्चर बनाएंगे। तो यदि हम बात करें यहाँ पे स्ट्रक्चर की, तो जैसा कि क्वेश्चन में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है, पुरुषों की संख्या महिलाओं के बराबर है, यानी कि हम कह सकते हैं कि इस तरीके से हम इसको नोट डाउन कर सकते हैं। पुरुषों की संख्या क्या है, महिलाओं की संख्या के बराबर है, point number one. Next point की अगर हम बात करें तो लिखा है ए और ई एफ के पुत्र हैं, यानी कि एफ के दो पुत्र हैं, तो एक कौन हो जाएगा, ए पुत्र है इसलिए हमने यहाँ इसको स्क्वायर में रखा है, और ई यानी कि वो क्या हो जाएगा, ए का भाई हो जाएगा, और ये भी बंदा क्या है, मेल है, यानी कि इसको भी हमने स्क्वायर में रखा है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की हम बात करें तो लिखा है डी एक बालक और एक बालिका, इन दोनों की माता है। तो देखिए यहाँ पे डी का जेंडर भी क्लियर हो रहा है कि डी क्या है, माता है, जबकि एफ के केस में एफ का जेंडर क्लियर नहीं हो रहा है। बोला है कि ए और ई एफ के पुत्र हैं, तो अगर ये माता हुई तो भी इसके पुत्र होंगे और ये पिता हुआ तो भी इसके पुत्र होंगे, यानी कि एफ का जेंडर क्लियर नहीं है। जबकि आपका डी का जेंडर क्लियर है, बोल रहा है डी एक बालक और एक बालिका, इन दोनों की माता है, यानी कि एक मेल कैंडिडेट और एक फीमेल, और दोनों क्या होंगे, सिबलिंग्स होंगे। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करें बी ए का पुत्र है, बी क्या है, ए का पुत्र है, यानी कि यहाँ पे जो आपका स्ट्रक्चर बनेगा बी क्या है, ए का पुत्र है और ये बंदा पुत्र है तो मेल हो जाएगा। वर्तमान में उस परिवार में केवल एक विवाहित जोड़ा है। वर्तमान में अगर हम बात करें करंट टाइम फैमिली में केवल एक क्या है, मैरिड कपल है। अब ध्यान दीजिए परिवार में सदस्यों की संख्या कितनी है, छः, चार यहाँ हो गए, तीन यहाँ हो गए, यानी कि इनमें से एक कॉमन बंदा हमें क्या करना पड़ेगा, सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब ध्यान दीजिए एफ और डी मैरिड हो सकते हैं क्या, एफ और डी मैरिड हो सकते हैं क्या? अगर एफ और डी को आप मैरिड मान लेंगे तो एफ के यहाँ पे दो पुत्र हैं, जबकि यहाँ पे एक मेल और एक फीमेल है, यानी कि एफ और डी मैरिड नहीं हो सकते। अब हम बात करेंगे क्या ई और डी मैरिड हो सकते हैं क्या। अगर ई को हम डी से मर्ज करें तो जी हाँ बिल्कुल हम मर्ज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए जैसे ही हमने ई में क्या किया, डी को मर्ज किया, तो यानी कि डी के एक मेल और एक फीमेल दो बच्चे हैं। तो यहाँ पे अगर आप कुल परिवार में सदस्यों की संख्या देखेंगे तो चार प्लस तीन सात हो जाएगी, यानी कि ज़्यादा हो रही है। यानी कि हमें उस डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ करना है जो दिए गए नंबर ऑफ फैमिली में जो मेंबर्स हैं उन्हीं में हम क्या करें, बेस्ट अप्रोप्रिएट या फिर हम कह सकते हैं डायग्राम जो दिया गया है उस पर ही हम दिए गए मेंबर्स में ही हम क्या करें, ड्रॉ कर पाएँ। यानी कि एक ऑप्शन अपने पास ये बचता है कि अब डी मैरिड होगा किसके साथ में, ए के साथ में। अगर डी को हम ए के साथ में मैरिड मान लेते हैं तो डी का एक पुत्र जो कि यहाँ पे आपको बी दिखाई दे रहा है और एक पुत्री, यानी कि परिवार में जो बचा हुआ सदस्य, बचा हुआ सदस्य कौन है, तो सी। यानी कि अभी आप देखेंगे तो छह लोगों में आपका जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर था वो प्रॉपर तरीके से बन चुका है। अब यहाँ पे ध्यान देना है कि आपका बोला है मेल जो है वो नंबर ऑफ फीमेल के क्या है, बराबर है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ मेल कितने हैं, तीन है, तो इट मीन्स कि फीमेल भी कितनी होनी चाहिए, तीन, एक दो तो मिल गई और ये भी क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। अब यहाँ पे आपसे बोला है उपरोक्त के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष निकाला जा सकता है, यानी कि इस दी गई जानकारी के आधार पर या इस बनाए गए स्ट्रक्चर के आधार पर जो आपको जानकारी दी है इनमें से कौन सा वाला आपका सही है। तो लिखा है ए बी और सी महिलाएं हैं, तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए ए एक फीमेल है तो ये आपका क्या हो गया, गलत हो गया। फिर लिखा हुआ है ए डी का पति है, ए किसका पति है, डी का, तो ये वाली इंफॉर्मेशन आपकी बिल्कुल सही है कि A is married with D and A is the husband of D, यानी कि ए क्या है, डी का पति है, तो ये वाला ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बाकी के अगर हम विकल्प की बात करें, ई और एफ डी के बच्चे हैं तो ये भी इंफॉर्मेशन आपकी गलत है, और डी एफ के दादा हैं तो ये भी इंफॉर्मेशन आपकी गलत है, यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जो आपका सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो जब आपको puzzle form of blood relation मिलेगा तो आपको एक से ज़्यादा क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। अगर हम बैंकिंग की बात करें तो पाँच नंबर तक के क्वेश्चन आपको इस सेक्शन से puzzle form of blood relation से देखने को मिलते हैं कई बार एग्जाम में। क्लियर? तो यहाँ पे भी आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। डेटा सफिशिएंसी में इस पर्टिकुलर चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका pointed form of blood relation पर आधारित है, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, अगर बचपन में आप लोगों ने पढ़ा हो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, यानी कि वाक्य के लिए एक शब्द, तो यहाँ पे भी आपको वैसा ही कुछ देखने को मिलेगा। तो इस पे भी बेस्ड हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की एक बार चर्चा कर लेते हैं। यानी कि अगर हम इस पे बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करें, जैसे हमने कहा कोई मेल कैंडिडेट, यदि कोई पुरुष क्या बोलता है, only son of my father, यानी कि इनके पिता का इकलौता पुत्र, तो ये हो गए इनके पिता और उनका पुत्र, ये क्या हो जाएगा, स्वयं हो जाएगा, यानी कि he is talking about himself. इसी प्रकार यदि कोई महिला कैंडिडेट कहती है only daughter of my mother या फिर only daughter of my father, it means she is talking about herself, यानी कि वो अपने बारे में बात कर रही है लेकिन सेंटेंस को कितना घुमा फिरा के कितना लंबा चौड़ा करके बोल रही है। इसी प्रकार अगर बात करें जब कोई मेल कैंडिडेट बोलता है only daughter in law of my mother, यानी कि मेरी माता की इकलौती बहू, it means he is talking about तो मोस्टली आप में से जो लोगों का आंसर होगा वो यही होगा कि he is talking about his wife. But ऐसा ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे अगर हमने कहा कोई एक मेल कैंडिडेट है, मान लेते हैं ये एक मेल कैंडिडेट है और ये कह रहा है इनके माता की इकलौती बहू, तो ध्यान दीजिए एक तो रिलेशन बनता है कि वो इसकी वाइफ हो जाए तो इसके माता की इकलौती बहू हो गई। दूसरा अगर हम रिलेशन की बात करें, दूसरा अगर हम रिलेशन की बात करें तो इनका कोई भाई है और उसकी पत्नी है, क्योंकि बहू इकलौती है ऐसा बोला गया है, बेटा इकलौता ऐसा नहीं बोला गया है। तो ये कुछ छोटे-छोटे से कीवर्ड्स को आपको ध्यान में रख करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्लियर? चलिए अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि हमें जो क्वेश्चन बनाने की शुरुआत करनी है वो कहाँ से बननी है। तो बेसिकली अगर क्वेश्चन इजी है तो कई बार हम खुद को रख के अज्यूम कर लेते हैं और आसानी से हमारा आंसर निकल जाता है। लेकिन जब कॉम्प्लिकेटेड है क्वेश्चन तो वहाँ पे आपको कुछ कीवर्ड्स का ध्यान देना होता है। जैसे कि अगर हम बात करें इस टाइप के क्वेश्चन में जहाँ कहीं भी आपको मेरा, मेरी इस प्रकार का कोई भी शब्द लिखा हुआ दिखाई देता है, इट मीन्स कि वो किसके लिए है, जो बंदा बता रहा है, जो बंदा बोल रहा है उसके लिए ये इन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि उसका, उसकी इस प्रकार के जो शब्द आते हैं वो उसके लिए होते हैं जिसके बारे में बात की जा रही होती है। तो बेसिकली आप इन दोनों में से कहीं से भी जब आप क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो इन दोनों में कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ बात करें, यहाँ पे आपको एक शब्द दिखाई दे रहा है मेरे, तो अगर हम बात करें इस मेरे शब्द की तो ये किसके लिए आएगा, ये अनुराग के लिए आएगा। और मैंने कहा नाम से जेंडर कभी भी डिसाइड नहीं होता है, तो अनुराग नाम है तो आप ये नहीं मान लेंगे देखते मानी कि अनुराग क्या होगा, मेल होगा। तो यहाँ पे अगर हम मेरे शब्द बोले कि अनुराग के लिए आया है तो ये हो गया अनुराग। और ये बोल रहा है कि मेरे पिता के एकमात्र संतान, यानी कि अनुराग के पिता की एकमात्र संतान, ओनली चाइल्ड, ओनली चाइल्ड कौन, अनुराग खुद हो जाएगा, की पुत्री, यानी कि अनुराग की पुत्री, तो ये हो गई अनुराग की पुत्री। अब पूछा है अनुराग की पत्नी, अब जैसे ही बोला अनुराग की पत्नी तो यहाँ पे अनुराग का जेंडर क्लियर हो गया, यानी कि अनुराग क्या होगा, मेल होगा। अब अनुराग की पत्नी का लड़की से क्या संबंध है, तो ये अनुराग की बेटी है और अनुराग की पत्नी की भी क्या हो जाएगी, बेटी हो जाएगी। तो अनुराग की पत्नी का क्या संबंध है, अनुराग की पत्नी क्या लगेगी इस लड़की की, तो वो हो जाएगा आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि माता। क्लियर? बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, यानी कि अगला जो आपका है वो coded form of blood relation पर बेस्ड क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको क्या अप्रोच करना है उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। सबसे पहले आपको ध्यान ये देना होता है कि जो आपको गिवन रिलेशन दिया गया है वो ए का रिलेशन बी के रिस्पेक्ट में दिया गया है या बी का रिलेशन ए के रिस्पेक्ट में दिया गया है। जैसे यहाँ पे बोला है ए मल्टीप्लाइड बाय बी का अर्थ है ए बी की पुत्री है, यानी कि ए क्या है, पुत्री है। तो यानी कि यहाँ पे क्या होगा, first person related with second person, यानी फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन के साथ में आपको दिया गया है। तो ऐसे केस में मैं आपको दो अप्रोच बता रहा हूँ, एक तो जो मैंने आपको बेसिकली स्ट्रक्चर बनाना सिखाया है उससे बताऊंगा और एक आपको डायरेक्ट बताऊंगा। जब कभी भी आपका फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन के रिस्पेक्ट में दिया होता है तो आप क्या करेंगे, राइट टू लेफ्ट की ओर आएंगे, यानी कि राइट से लेफ्ट की ओर आएंगे, दाएं से बाएं की ओर आएंगे।
और यहाँ पे आपसे पूछा है क्यू किस प्रकार जेड से संबंधित है, यानी कि क्यू का रिलेशन अपने को कहाँ से निकालना है, जेड के रिस्पेक्ट में निकालना है। डिवाइडेड बाय की बात करें तो डिवाइडेड बाय का अर्थ लिखा हुआ है वाइफ, और यहाँ पे अगर हम बात करें प्लस की तो प्लस का अर्थ लिखा हुआ है सन, और फिर अगर डिवाइडेड बाय है तो मतलब क्या हो गया, वाइफ। अब ध्यान दीजिए, वाई क्या हो जाएगी, जेड की पत्नी हो जाएगी, वाई क्या हो जाएगी, जेड की पत्नी हो जाएगी, एक्स क्या हो जाएगा, वाई का पुत्र हो जाएगा, यानी ये इनकी पत्नी और ये इनकी पत्नी का बेटा हो गया, यानी कि जेड का भी क्या हो गया, बेटा हो गया, और ये बेटे की पत्नी यानी कि क्या हो जाएगी, बहू हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या बनेगा, आंसर बनेगा। इसी क्वेश्चन को अगर हम क्या करते, इसी क्वेश्चन को अगर हम फैमिली ट्री यानी स्ट्रक्चर बना के सॉल्व करते तो देखिए किस प्रकार से बनता। तो यहाँ पे हो जाता Y is the wife of Z, तो वाई क्या हो जाती, वाइफ हो जाती किसकी, जेड की। तो इससे जेड का जेंडर भी क्लियर हो गया। फिर बात करेंगे हम एक्स, एक्स क्या है, बेटा है किसका, वाई का। और फिर क्यू की बात करें तो क्यू क्या है, पत्नी है किसकी, एक्स की। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल रहा है कि यानी कि अगर पूछा है कि how is Q related to Z, यानी कि ये इनकी पत्नी, पत्नी का बेटा यानी कि इनका बेटा, और बेटे की वाइफ यानी कि इनकी बहू। तो आंसर क्या हो जाएगा, डॉटर इन लॉ या फिर बहू। बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन जो आपको दिखाई दे रहा है, एक व्यक्ति उत्तर दिशा में 12 किलोमीटर चलता है, यानी कि डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस में मैंने various types of question cover up कराए हैं, जो आपका कंप्लीट कोर्स का पैकेज है वहाँ पे मैंने वेरियस टाइप, चाहे वो आपका शेडो से रिलेटेड हो, चाहे वो आपका एंगल से रिलेटेड हो, या बेसिक आपके डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन रहे हो, मैंने हर एक प्रकार के क्वेश्चन को वन बाय वन करके यहाँ पे कवर अप किया हुआ है। हालांकि यहाँ पे हम बात करेंगे तो हमने बताया कि आपको केवल और केवल क्या करना है, दी गई इन्फॉर्मेशन के आधार पर स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। जैसे कि अगर हम बात करें ऑर्डर एंड रैंकिंग में, वहाँ पे भी आपके पास वेरियस फॉर्मूले थे, लेकिन मैंने बेसिकली जो फोकस किया था वो सिर्फ और सिर्फ आपके स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पे फोकस किया था, क्योंकि मैंने बताया था बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं जहाँ पे आपका कोई भी फार्मूला यूज़ नहीं आता, और अगर आपने स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीख लिया है तो सिटिंग अरेंजमेंट हो, पजल हो, डायरेक्शन डिस्टेंस हो, आपका ऑर्डर रैंकिंग हो, यानी किस प्रकार से बनने वाले कोई भी प्रश्न होंगे वो आप आसानी से हल कर पाएंगे। तो यानी कि दी गई जानकारी के आधार पर हमें केवल और केवल क्या करना है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। स्ट्रक्चर की बात करें तो एक व्यक्ति उत्तर दिशा में 12 किलोमीटर जाता है, यानी कि उत्तर दिशा में कितना चला, 12 किलोमीटर चला। इसके बाद अगर हम बात करें फिर वह पूर्व दिशा में, जब हम डायरेक्शन की बात करेंगे, कभी भी आपको किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मुड़ने के लिए अगर बोला जाए, ये हो गया north, east, south, west, north east, south east, south west and north west, यानी कि उत्तर, उत्तर पूर्व, पूर्व, दक्षिण पूर्व, दक्षिण, दक्षिण पश्चिम, पश्चिम और उत्तर पश्चिम, ये हो गया आपके डायरेक्शन। अब अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट से डायरेक्टली डायरेक्शन में मूव ऑन करना है तो जिस भी पर्टिकुलर पॉइंट से आपको मुड़ना है, यानी कि जिस भी पर्टिकुलर पॉइंट से आपको मुड़ना है, वहाँ पे आप एक मैप ड्रॉ करिए।
मान लीजिए यहाँ से बोला होता आपको नॉर्थ ईस्ट जाना है तो आप यहाँ से क्या करते हैं, नॉर्थ ईस्ट इस प्रकार से जाते हैं। मान लेते हैं आपको बोला होता साउथ ईस्ट तो आप यहाँ जाते हैं। मान लीजिए आपको बोला होता नॉर्थ वेस्ट तो आप यहाँ जाते हैं। यानी कि आपने वहाँ पे मैप ड्रॉ कर लिया। अब आपको किसी भी डायरेक्शन में मुड़ना हो, किसी भी एंगल पर मुड़ना हो, दोनों ही मैंने आपको बता रखा है कि आपका अप्रोच वहाँ पे क्या होना चाहिए। तो अब यहाँ पे आपको बोला है कि फिर वह पूर्व दिशा में 15 किलोमीटर चलता है, तो पूर्व का मतलब हम जाएंगे टूवर्ड्स ईस्ट, और ये डिस्टेंस कितना हो गया 15। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट की अगर हम बात करें तो इस पर्टिकुलर पॉइंट से बोलता है इसके बाद वह 15 किलोमीटर पश्चिम दिशा में आता है, यानी कि वो 15 इधर पूर्व चला, वापस से मुड़ करके 15 किलोमीटर कवर करके कहाँ आ गया, पश्चिम दिशा में आ गया। क्लियर, यानी कि उसी पॉइंट पे आ गया जहां से वो वापस यहाँ पे गया था। आगे की बात करें तो बोला है आपसे, और फिर 18 किलोमीटर दक्षिण दिशा में, यानी कि ये डिस्टेंस तो 12 था, तो 12 पहले वो ये कवर करेगा दक्षिण दिशा में, प्लस 6 और, यानी कि फाइनली वो बंदा यहाँ पे है। और ये दूरी यहाँ पे कितनी है, 6 किलोमीटर। और आपसे पूछा है अब वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो 6 किलोमीटर है, यानी कि option number A will be answer. Clear. तो यहाँ से अगर मान लीजिए आपसे पूछा था कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है, तो जब कभी भी आपको किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट के रेस्पेक्ट में डायरेक्शन पूछता है तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको मैप ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पे आप मैप ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा, साउथ। मान लेते हमने कहा बंदा यहाँ पे होता, तो प्रारंभिक बिंदु से वह अपने किस दिशा में है, तो प्रारंभिक बिंदु पे आपको मैप ड्रॉ करना था, और मैप के अनुसार अगर आप देखेंगे तो ये डायरेक्शन कौन सी हो जाती, नॉर्थ ईस्ट हो जाता आपका आंसर। क्लियर। अभी फिलहाल इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, 6 किलोमीटर, यानी कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो 6 किलोमीटर की दूरी पे है। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो बोला है एक लड़की जिसका मुख उत्तर दिशा की ओर है वह 180 डिग्री घड़ी के विपरीत दिशा में और फिर घड़ी की दिशा में 225 डिग्री मुड़ती है, अब उसका मुख किस दिशा की ओर है। तो देखो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसको आप ओरली कर सकते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए वेरियस तरीके हैं। एक तो मैंने आपको कैंसिल आउट करने वाला बताया था, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि दक्षिणावर्त और वामावर्त में आपको जो भी डाटा दिया हुआ उसको आप लिख लेंगे सेपरेट सेपरेट, और उसके बाद आप क्या करेंगे उसको कैंसिल आउट करते चलेंगे, यानी कि 90 डिग्री 4 बार है तो आप उसको कैंसिल कर देंगे, और अगर आपका क्लॉकवाइज है कोई भी सेम नंबर और उसको एंटी क्लॉकवाइज के साथ आप क्या कर सकते हैं, कैंसिल आउट कर सकते हैं। 180 डिग्री को 180 डिग्री के साथ आप कैंसिल कर सकते हैं, फिर चाहे वो क्लॉकवाइज का हो चाहे वो एंटी क्लॉकवाइज का हो। ये सारी चीज़ें मैंने बता रखी हैं। फिलहाल इसका जो बेसिक तरीका है वो भी समझ लीजिए। अगर हम डायरेक्शन की बात करें यानी कि नॉर्थ से वापस आप नॉर्थ पे आते हैं तो आप 360 डिग्री का एंगल कहीं ना कहीं क्या करते हैं, कवर करते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करें घड़ी की दिशा में, अभी बंदी का फेस जो है वो कहाँ है, वो अभी नॉर्थ में, यानी कि अभी बंदी का फेस कहाँ है, वो नॉर्थ में है।
तो ध्यान दीजिए, घड़ी की दिशा, घड़ी की विपरीत दिशा में कितना चलती है, 180 डिग्री, यानी कि घड़ी आपकी जो ऐसे चलती है तो वो घड़ी की दिशा के विपरीत कितना चलती है, 180 डिग्री, यानी कि अभी उसका फेस किधर हो गया, साउथ में हो गया। फिर बोला है कि घड़ी की दिशा में 225 डिग्री, तो यहाँ से घड़ी की दिशा में 225, तो पहले 180 चली तो आगे कहाँ वापस से नॉर्थ, और कितना और 45 और, यानी कि अभी जो उसका फेस हो जाएगा वो कहाँ हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में हो जाएगा। इसको करने का जो दूसरा तरीका था वो भी देख लीजिए कैसे करना है। उसमें हम अपने को क्या करना है, मैंने कहा जो भी आपके पास क्लॉकवाइज का डेटा है, जो भी आपके पास एंटी क्लॉकवाइज का डेटा है, दोनों को आप क्या करेंगे, लिख लेंगे। यानी कि अगर हम यहाँ पे क्लॉकवाइज के डेटा की बात करें तो क्लॉकवाइज का डेटा है अपने पास 225 डिग्री, और एंटी क्लॉकवाइज की बात करें तो एंटी क्लॉकवाइज का डेटा है आपके पास 180 डिग्री। अब आप क्या करेंगे, इनका डिफरेंस ले लेंगे, इनका डिफरेंस ले लेंगे। अब डिफरेंस की बात करें तो आपका आया कितना, 45 डिग्री, और 45 डिग्री कौन सा वाला बचा, तो 45 डिग्री आपके पास बचा क्लॉकवाइज का, यानी कि 45 डिग्री आपके पास बचा क्लॉकवाइज का, यानी कि नॉर्थ से जब आप 45 डिग्री क्लॉकवाइज में मूव करोगे तो आप कहाँ पहुंचोगे, नॉर्थ ईस्ट। तो ऐसे भी आप डायरेक्टली इसका आंसर निकाल सकते थे। बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। यहाँ पे बोला है एक घड़ी में साढ़े बारह बजे घंटे की सुई उत्तर की दिशा में जबकि मिनट की सुई दक्षिण की दिशा में होती है, बारह पैंतालीस पे मिनट की सुई किस दिशा में होगी। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे भी आपको इंपॉर्टेंट एक फैक्ट बता रहा हूँ। जब कभी भी घड़ी की बात हम करेंगे, घड़ी के रेस्पेक्ट में जब कभी भी हम बात करेंगे, तो यानी कि हमने जैसे कि आपको बताया कि डायरेक्शन में आठ यहाँ पे हमने क्या किए, डिवीजन ले लिए, और इन आठों डिवीजन को मिला देंगे तो टोटल अपना बनेगा 360 डिग्री, यानी कि हर एक डिवीजन की वैल्यू कितनी आ रही है, 45 डिग्री आ रही है। लेकिन अगर हम बात करें डायरेक्शन की, लेकिन हम बात करें यदि डायरेक्शन की, तो ध्यान दीजिए जब कभी भी हम क्लॉक के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो हर एक दिशा के संदर्भ में, यानी कि हर एक दिशा के संदर्भ में जो आपका यहाँ पे एंगल का बंटवारा होगा वो कितने डिग्री का होगा, वो 45 डिग्री का होगा। देखिए कैसे, अगर हम बात करें नॉर्थ की तो ये 45 डिग्री है, ये 45 डिग्री है, इसको हमने दो भागों में बांटा और इसको भी हमने दो भागों में बांटा, तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक लेकर के हम अपने को क्या कंसीडर कर लेना है, नॉर्थ। यहाँ से यहाँ तक कितना कंसीडर कर लेना है, नॉर्थ, यानी कि साढ़े बाईस डिग्री ये हो जाएगा और साढ़े बाईस डिग्री ये हो जाएगा, यानी कि टोटल हो गया ये 45 degree. In the same way यहाँ पे जब आप क्या करोगे, इसको ड्रॉ करोगे तो नॉर्थ ईस्ट के हिस्से में भी कितना आ गया, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक साढ़े बाईस डिग्री ये हो गया और साढ़े बाईस डिग्री ये हो गया, यानी कि नॉर्थ ईस्ट के हिस्से में भी कितना आ गया, 45 डिग्री आ गया। इसी प्रकार आगे भी हम क्या करेंगे, मूव ऑन करेंगे। अब ये मैंने आपको क्यों समझाया ये भी समझ लीजिए।
जब हम बात कर रहे हैं क्लॉक की, जब हम बात कर रहे हैं किसकी, घड़ी की, यानी कि अगर हम घड़ी की बात करें तो ये हो गया बारह, ये हो गया छः, ये हो गया आपका तीन, ये हो गया नौ, ये हो गया दस, ये हो गया ग्यारह, ये हो गया एक, ये हो गया दो, चार, पाँच, सात और आठ। और आपसे बोला है साढ़े बारह बजे, आपसे बोला है साढ़े बारह बजे, तो ध्यान दीजिए जो मिनट की सुई है वो तो एग्जैक्टली कहाँ होगी, छः पे होगी, लेकिन जो आपका आवर हैंड है वो एग्जैक्टली आपका ट्वेल्व पे नहीं होगा। जो आपका आवर हैंड है वो एग्जैक्टली ट्वेल्व पे नहीं होगा, वो बारह से थोड़ा सा आगे होगा और उसको भी हम क्या कंसीडर करेंगे, नॉर्थ ही कंसीडर करेंगे, जबकि ये आपका एग्जैक्ट साउथ में है। यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे कोई भी फेरबदल आपको करके नहीं पूछा गया है, सीधे सीधे ही पूछ लिया गया है। अगर फेरबदल करके पूछता, मान लेते हैं प्रश्न में आपसे बोलता कि मिनट वाली सुई इस समय कहाँ पे है, ईस्ट डायरेक्शन में है, तो साउथ की जगह ईस्ट है, यानी कि कितने डिग्री का फर्क होता, तो ये 90 डिग्री का फर्क होता। किस डायरेक्शन में होता, तो ये होता आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होता, यानी कि वामावर्त दिशा में होता। तो आपसे अगर पूछता कि बारह पैंतालीस पे मिनट की सुई कहाँ होगी, तो वहां से भी आप क्या करते, 90 डिग्री वामावर्त दिशा में घूम जाते, यानी कि उस केस में आपका आंसर क्या हो जाता, साउथ हो जाता। लेकिन यहाँ पे जनरली आपसे सीधा सीधा ही प्रश्न पूछा है कि पूछा है कि साढ़े बारह बजे मिनट की सुई क्या करती है, दक्षिण दिशा में होती है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आपको दक्षिण दिशा में दिखाई दे रहा है इस सीधे सीधे मैप के अकॉर्डिंग। तो पूछा है कि बारह पैंतालीस पे मिनट की सुई कहाँ होगी, यानी कि बारह पैंतालीस पे मिनट की सुई कहाँ होगी, नौ पे होगी। और इसका मतलब हम क्या कंसीडर करेंगे मैप के अकॉर्डिंग, तो ये हो जाएगा आपका वेस्ट डायरेक्शन, यानी कि पश्चिम दिशा। क्लियर? तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, वेस्ट डायरेक्शन, यानी कि पश्चिम दिशा। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि क्वेश्चन जब इस तरीके से घुमा के पूछेगा तो ये नहीं कि आपका थोड़ा सा भी उधर हो गया तो आप उसको नॉर्थ ईस्ट कंसीडर कर लेंगे, नहीं। घड़ी के सेंस में जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आपकी जो प्रायोरिटी होगी इस कॉन्सेप्ट पे आप क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे कि हर एक डायरेक्शन के हिस्से में हम क्या मानेंगे, 45 डिग्री मानेंगे। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न की बात करें तो पजल फॉर्म में आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, तो मैंने फिर से कहा कि आपको क्या करना है, दी गई जानकारी के आधार पे केवल और केवल स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है, दैट्स इट. तो चलिए फटाफट से एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। बोला है ए बी सी डी ई और एफ छह गांव है, एफ डी के पश्चिम में एक किलोमीटर पे है, यानी कि एफ कहाँ है, डी के पश्चिम में है, तो डी कहाँ होगा, एफ के पूर्व में होगा, तो डी कहाँ हो गया, एफ के पूर्व में हो गया, और ये डिस्टेंस कितना है, तो ये डिस्टेंस है आपका एक किलोमीटर का। अगली जानकारी हम क्या करेंगे, एफ और डी से रिलेटेड पिक करेंगे। अगली जानकारी हम क्या करेंगे, एफ और डी से रिलेटेड पिक करेंगे। तो यहाँ पे आपको डी दिखाई दे रहा है, डी ए के दक्षिण में, डी क्या है, ए के दक्षिण में एक किलोमीटर है, यानी कि ए कहाँ होगा, डी के उत्तर में होगा। अब देखिए डी कहाँ हो गया, ए के दक्षिण में हो गया, और ये डिस्टेंस भी कितना हो गया, एक किलोमीटर। अब हम एफ डी या ए से रिलेटेड कोई भी जानकारी पिक करेंगे तो ए से रिलेटेड अगर जानकारी यहाँ भी है, यहाँ भी कोई भी आप एक पिक कर सकते हैं। यहाँ की अगर हम बात करें तो बोला है सी ए के पूर्व में एक किलोमीटर पर है, तो देखिए सी कहाँ है, ए के पूर्व में एक किलोमीटर पर है, तो ये हो गया सी, ये हो गया एक किलोमीटर।
अगली जानकारी की बात अगर हम करें तो लिखा है ए ई के उत्तर में दो किलोमीटर पर है, यानी कि ई कहाँ होगा, ए के दक्षिण में दो किलोमीटर पर होगा और ए से डी तक की दूरी एक किलोमीटर है तो डी से ई तक की दूरी भी कितनी होगी, एक किलोमीटर होगी। और इस प्रकार आप देखेंगे तो ई जो है ए से दो किलोमीटर कहाँ है, दक्षिण में है। अगली इंफॉर्मेशन की बात करें तो बी ई के पूर्व में एक किलोमीटर पर है, यानी कि बी कहाँ है, ई के पूर्व में एक किलोमीटर पर है, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया, एक किलोमीटर हो गया। और यहाँ पे कौन है, बी है। क्लियर, यानी कि ये हो गया आपका विलेज बी। अब आपसे प्रश्न पूछा है कौन से तीन गांव एक सीधी रेखा में है, यानी कि ए डी और ई आपको एक सीधी रेखा में दिखाई दे रहे हैं, तो उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था और इस तरीके के अप्रोच अगर आप फॉलो करते हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, तो पजल वगैरह के क्वेश्चन, सिटिंग वगैरह के क्वेश्चन आप आसानी से सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस बना सकते हैं। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, और अगला क्वेश्चन आपका सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि हम आ गए सीधे कहाँ, सिटिंग अरेंजमेंट पर। तो सिटिंग अरेंजमेंट में भी आपको क्या करना है, दी गई जानकारी के आधार पर केवल और केवल स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। अगर आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आता है तो आसानी से बनेगा। बस यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि आपको बनने वाले पॉसिबल स्ट्रक्चर्स के बारे में भी एक बार कंसीडर करके चलना है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट का एक ही स्ट्रक्चर ड्रॉ किया जा सके। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें पर्टिकुलर जानकारी के आधार पर हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि P Q R S T में से कौन ठीक मध्य में खड़ा है, ये प्रश्न है। जानकारी की बात करें तो क्यू आर के तत्काल दाईं ओर है, तो ध्यान दीजिएगा तत्काल अगर वर्ड जुड़ा है तो यानी कि क्यू और आर के बीच में कोई बंदा नहीं होगा। जबकि बोला होता क्यू आर के दाईं ओर है तो इनके बीच में कोई बंदा हो भी सकता था और नहीं भी हो सकता था। क्लियर। तो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे आपको क्या करना है, शब्दों का विशेष ध्यान देना है। लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये मैं शुरू से ही बताते आया हूँ आपको। अगर हम बात करें यहाँ पे अगली इंफॉर्मेशन की, तो बोला है टी पी और आर के ठीक मध्य में बैठा है। आप देखिए टी जो है वो पी और आर के ठीक मध्य में बैठा है, तो यानी कि टी इधर तो हो नहीं सकता क्योंकि आपका जस्ट बगल में कौन है, क्यू है, यानी कि टी कहाँ होगा, आर और पी के मध्य में, तो यहाँ हो गया टी और इधर हम बना लेंगे किसको, पी को। अगली इंफॉर्मेशन में बोला है क्यू आर और एस के ठीक मध्य में बैठा है, यानी कि ये हो जाएगा एस। और अभी देखेंगे तो क्यू आर और एस के ठीक मध्य में बैठा है। और पूछे गए प्रश्न में अगर हम देखें तो पूछा है कि इन पांचों में मध्य में कौन खड़ा है, तो मध्य की बात करें तो कौन खड़ा है, तो मध्य में खड़ा है आपका आर, ऑप्शन नंबर सी। बात कर लेते हैं हम लोग अगले अरेंजमेंट की। यहाँ पे अगर आपको जो इन्फॉर्मेशन दी है आपको फटाफट से उसको क्या कर लेना है, ड्रॉ कर लेना है। यानी कि अगर हम बात करें इन्फॉर्मेशन की तो यहाँ पे सा, आ, सात बच्चे हैं, A B C D E F और जी। फिर बोला है जी डी के दाईं ओर है, यानी कि जी कहाँ है, डी के डी के दाईं ओर है।
ध्यान दीजिए, प्रीवियस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो वहाँ पे शब्द आपको देखने को मिला था तत्काल दाईं ओर। तो यानी कि अगर हम बात करें यहाँ इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की तो जी जो है वो डी के दाईं ओर है, तो इसका मतलब इनके बीच में कोई बंदा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। और आगे की बात करें तो लिखा है और बी के बाएं ओर है, और यानी कि और किसके लिए आया है, बी के लिए आया है। और ये चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। और आएगा तो जी के लिए आएगा एक बंदा छोड़ करके, और अगर यहाँ पे जो आया होता तो वो डी के लिए आया होता। और अगर हम इंग्लिश में बात करें तो एंड हु, इस प्रकार से आपको शब्द देखने को मिलते हैं। अगली इन्फॉर्मेशन की बात करें तो लिखा है ए के बाईं ओर सी है, ये एक अलग से इन्फॉर्मेशन मिल रही है, जिसको हम अलग से क्या करेंगे, नोट डाउन करके लिख लेंगे। फिर उसके बाद अगर हम इन्फॉर्मेशन की बात करें तो ए और डी के बीच में एक बंदा बैठा है, ये आप दो तरीके से इसको ड्रॉ कर सकते हैं। तो ए और डी के बीच में एक बंदा अभी भी बैठा हुआ है और ए और डी के बीच में एक बंदा अभी भी बैठा हुआ है। अगली यदि हम इन्फॉर्मेशन की बात करें तो बोला है ई और बी के बीच में दो बच्चे हैं, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपकी दो तरह से नोट डाउन की जा सकती है। ई और बी के बीच में दो बच्चे हैं तो ये हो गया आपका बी, और या फिर अगर इस प्रकार से आप बी को बनाएंगे तो भी ई और बी के बीच में दो बच्चे हो सकते हैं। तो दो प्रकार से यहाँ पे भी आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। अब यदि हम बात करें अगली इन्फॉर्मेशन की तो बोला है डी और एफ के बीच भी दो बच्चे हैं, तो यानी कि इस इन्फॉर्मेशन की हम बात करें तो एफ और डी के बीच भी दो बच्चे हैं, इसको भी आप दो तरीके से बना सकते हैं। और साथ ही साथ बोला है जो ए का पड़ोसी है, तो जो किसके लिए आया, ए के लिए, एफ के लिए आया, तो ए या तो यहाँ होगा, ए या तो यहाँ होगा, और यहाँ पे ए या तो यहाँ होगा, ए या तो यहाँ होगा। क्लियर। चलिए अब हमें क्या करना है, इनको मर्ज करना है। यानी कि अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास इजी कंडीशन दी हुई होंगी उन्हीं को हम क्या करेंगे, पहले पिक करेंगे। अगर उनसे नहीं बनता है तब हम दूसरी कंडीशन पे क्या करेंगे, आएंगे। तो जैसे कि हम बात करें यहाँ पे, अगर बात करें, हमने कहा इनके बीच बंदे हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, तो हम इस वाली कंडीशन को आसानी से यहाँ पे फिल कर सकते हैं कि डी और ए के बीच में एक बंदा है, तो ये एक बंदा हमने मान लिया, यहाँ पे हमने ए को मान लिया। क्लियर। और यहाँ से अगर हम इंफॉर्मेशन उठाते हैं कि ए के लेफ्ट में कौन है, सी है, तो ए के लेफ्ट में कौन है, सी है। अब इनके बीच में कोई बंदा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे अभी टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स की, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः मेंबर हो गए हैं, बच रहा है अपने पास एक मेंबर। अब ध्यान दीजिए, अगर इस प्रकार से हम स्ट्रक्चर को क्या करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, तो यहाँ पे ई और बी के बीच में जो आपके दो बंदे वाली कंडीशन है उसमें ये वाली कंडीशन तो आपकी नहीं बैठ सकती, क्योंकि बंदे क्या हो जाएंगे, सात से ज़्यादा हो जाएंगे। यानी कि अगर हम बात करें ई और बी के बीच में दो बंदे हैं तो हो सकता है एफ यहाँ का ही हो और ई को यहाँ बैठा दें। लेकिन बोला है कि एफ क्या है, ए का पड़ोसी है। एफ क्या है, ए का पड़ोसी है, यानी कि एफ कहाँ होगा, ए के पास होगा। तो एफ यहाँ पे भी हो सकता है, एफ यहाँ पे भी हो सकता है, दो कंडीशन है। लेकिन अगर आप ध्यान दें तो बोला है कि एफ और डी के बीच में दो बंदे हैं, एफ और डी के बीच में दो बंदे हैं, तो एक कंडीशन तो ये बनती है, एक कंडीशन तो ये बनती है कि ये एक बंदा हो गया, ये एक बंदा हो गया, एफ को हम यहाँ पे बना लें।
ठीक। लेकिन अगर हम बात करें एक बंदे को आप यहाँ बैठा लोगे तो वो बंदा कौन होगा, तो उसकी अगर हम बात करें, उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, बोला गया आपसे, यानी कि एक बंदा ये हो गया, एक बंदा ये हो गया, और यहाँ पे आ गया एफ, एफ और ए के बीच में दो बंदे हो गए, क्योंकि डी और ए के बीच में केवल और केवल एक ही बंदा था, ये बात फिक्स थी। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दें तो ई और बी के बीच में दो बंदे, यानी कि एक दो, यहाँ पे आपका कौन बैठ जाएगा, बैठ जाएगा आपका ई। और ये अभी आपका सारी की सारी कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, आपकी सारी की सारी कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन कर लेना है, वन बाय वन करके क्या करना है, आपको मर्ज करना है। जो पॉसिबल इन्फॉर्मेशन होगी, जो पॉसिबिलिटी वाले केस होंगे, उनको आपको सेपरेट रखना है। इन केस अगर ये हमारी सारी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता तो हम क्या करते हैं, इसके दूसरे पॉसिबल कंडीशन को हम लोग फॉलो करते हुए ड्रॉ करते हैं। क्लियर? चलिए, वैसे आपका एक ही पॉसिबिलिटी में जनरली बन जाता है। इसको हम सर्कुलर अरेंजमेंट में भी समझने का प्रयास करेंगे कि मैंने पॉसिबल जो स्ट्रक्चर्स हैं या पॉसिबल जो आपकी कंडीशंस उसको क्यों पिक किया। बात करते हैं हम लोग अगले प्रश्न की। अगर हम लोग अगले प्रश्न की बात करें तो बोला है एक घेरे में, देखिए आगे आपका सर्कुलर अरेंजमेंट, तो बोला है एक घेरे में पांच छात्र बैठे हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी इस प्रकार से आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, पांच पोजीशंस आपको बना लेनी है। कैसे बना लेनी है, तो सुंदर सा सर्कल नहीं बनाने की आपको जरूरत है, बस इस प्रकार से आप क्या करेंगे, पांच लाइनें खींच लेंगे। मैंने क्या कहा, दो पॉसिबल स्ट्रक्चर लेकर के अपने को चलना है। क्यों लेकर के चलना है वो भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे बोला है आलोक, अभिनव आलोक और अंकुर के बीच बैठा है, तो ध्यान दीजिए ये हो गया आपका कौन, अभिनव, ये हो गया आपका कौन, अभिनव। यहाँ पे भी हम मान लेते हैं किसको, अभिनव को। और बोला है ये आलोक और अंकुर के बीच बैठा है, तो अगर यहाँ पे हम आलोक को मान लेते हैं और यहाँ पे हम अंकुर को मान लेते हैं, और इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मान लेते हैं आलोक को और यहाँ पे हम मान लेते हैं किसको, अंकुर को। तो देखिए दो पॉसिबिलिटी बन रही है कि नहीं बन रही है, दोनों तरीके से बनाया जा सकता है, दोनों तरीके से कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। अगली इन्फॉर्मेशन की बात करें तो आपसे बोला है अभिषेक के बाईं ओर अपूर्वा है, अभिषेक के बाईं ओर अपूर्वा है, अपने पास दो सीटें बची हुई हैं। और जब आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिया हुआ है कि ये कहाँ देख रहे हैं, टूवर्ड्स द सेंटर देख रहे हैं या अपोजिट टू द सेंटर देख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, ये टूवर्ड्स द सेंटर मान करके स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है कि वो लोग कहाँ देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं। अब इसके बाद अगर हम बोल रहे हैं कि अपूर्वा जो है अभिषेक के बाईं ओर है, अभिषेक के बाईं ओर, तो यानी कि अब दो प्लेसेस हैं। अगर आप अभिषेक इसको मानोगे तो अपूर्वा ये हो जाएगी और इस केस में अपूर्वा अभिषेक के दाईं ओर आ जाएगी। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अभिषेक, ये हो जाएगा आपका अभिषेक और ये हो जाएगी आपकी अपूर्वा। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे अपूर्वा जो है अभिषेक के बाईं ओर है और यहाँ पे भी ये हो जाएगा आपका अभिषेक और ये हो जाएगी अपूर्वा। अब ध्यान दीजिए, अब ये दो के दोनों डायग्राम तो नहीं सही हो सकते, आप में दोनों में से कोई एक ही डायग्राम सही होगा। तो अगर आगे की आप कंडीशन को देखेंगे तो आप पाएंगे आलोक अपूर्वा के बाईं ओर है, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद देखेंगे तो लिखा हुआ है दाएं ओर अभिनव के ठीक बाद, अच्छा आलोक अब ये ये अगली इंफॉर्मेशन, आलोक अपूर्वा के बाईं ओर है, यानी कि हम बात करेंगे अब आलोक की, तो आलोक कहाँ है इस वाली कंडीशन में क्या है, अपूर्वा के बाईं ओर है, जबकि इस वाली कंडीशन में अपूर्वा के बाईं ओर यहाँ पे कौन बैठा है, अंकुर बैठा है, यानी कि ये कंडीशन फॉलो नहीं कर रहा है। तो यानी कि जो हम आंसर करेंगे वो हम इस वाले स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, आंसर करेंगे, क्योंकि ये स्ट्रक्चर क्या है हमारा सही है। क्वेश्चन की बात करें तो बोला है दाईं ओर अभिनव के ठीक बाद कौन बैठा है, तो अभिनव आपका हो गया ये, और अभिनव के ठीक बाद कौन बैठा है, तो बैठा है आपका आलोक। क्लियर? तो ये बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन है, इसलिए आपको थोड़ा सा डिटेल में भी इसलिए बता देना, क्योंकि टिपिकल क्वेश्चन देखिए अब ये तो पांच बंदों की बात हो गई, पांच से ज़्यादा बंदे आएंगे तो भी आपको अप्रोच सेम फॉलो करना है, इसीलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताता चल रहा हूँ। जैसे देखिए अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे बंदे आपके पास कितने हैं, बंदे हैं यहाँ पे आठ, और कुछ नहीं करना आपको, आठ है तो भी आपको इस तरीके से पहले क्या करना है, दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना लेने हैं, दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना लेने हैं। हो गए, आठ बंदे हो गए, खत्म। देखिए अब अगर बात करें P Q R S T U और डब्ल्यू केंद्र की ओर मुख करके एक गोलाकार टेबल में बैठे हैं, यानी कि सभी का फेस कहाँ है, टूवर्ड्स द सेंटर है। अपोजिट टू द सेंटर भी आ जाए तो भाई इसके ऊपर भी हम जब, जब बेसिक की क्लास है वहाँ पे मैंने पूरी एक चर्चा करी हुई है कि अपोजिट टूवर्ड्स द सेंटर होगा तो भी आप क्या करेंगे, केंद्र की ओर करके अगर बना लेते हैं स्ट्रक्चर तो भी आपका गलत नहीं होगा। वेरी किन क्वेश्चंस में करेगा इसके ऊपर भी हमने डिटेल में चर्चा की हुई है, बट अभी फिलहाल आप इतना देखें, इतना आपके लिए मोर देन सफिशिएंट होने वाला है। क्लियर? अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो बोला है केवल पी डब्ल्यू और वी के बीच में बैठा है, यानी कि वी और डब्ल्यू के बीच में केवल और केवल कौन बैठा है, पी बैठा है। तो डब्ल्यू इधर हो सकता है, वी इधर हो सकता है, या अगर हम पी को इधर माने तो वी इधर हो सकता है, डब्ल्यू इधर हो सकता है। किसी भी तरीके से आप बना सकते हैं, कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, आपका आंसर सेम आने वाला है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं जो यू का तत्काल दाईं ओर है, यानी कि अब यहाँ पे जो किसके लिए आया, तो जो मैंने बताया था ठीक जस्ट पहले वाले के लिए आया, यानी कि जो किसके लिए आया, वी के लिए आया, और वी यू के तत्काल दाईं ओर बैठा। तो देखो यहाँ पे अगर आप यू मानोगे तो वी क्या हो जाएगा, यू के बाईं ओर हो जाएगा, यानी कि ये वाला स्ट्रक्चर अपना क्या है, गलत है। ये वाले स्ट्रक्चर को अभी हमें फॉलो नहीं करना है, यानी कि हम फॉलो किसको करेंगे, इस वाले को करेंगे। यहाँ पे जब आप यू को बनाओगे तो यू के तत्काल दाईं ओर कौन बैठा है, तो देखो यू के तत्काल दाईं ओर बैठा है आपका वी।
आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो लिखा है टी और क्यू के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, यानी कि या तो ये टी होगा या तो ये टी होगा, यानी कि या तो ये क्यू होगा या तो ये क्यू होगा, दोनों में से कोई भी हो सकता है और इनके बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं जो कि अभी हमें पता नहीं है। तो बोला है टी और क्यू के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, जो डब्लू का तत्काल पड़ोसी है, तो जो किसके लिए आया, तो जो आया भाई क्यू के लिए, और क्यू डब्लू का तत्काल पड़ोसी है तो इसका मतलब ये क्या होगा, यहाँ पे टी यहाँ से हटा दिया जाएगा, यहाँ पे कौन हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, क्योंकि क्यू क्या है, डब्लू का तत्काल पड़ोसी है, और जब क्यू यहाँ पे हो जाएगा तो यहाँ पे आपका ऑब्वियस सी बात है कौन हो जाएगा, टी हो जाएगा। क्लियर। आगे की इंफॉर्मेशन की बात बोले तो जो डब्लू के तत्काल पड़ोसियों में से एक है और एस के बाईं ओर, तो और क्या आएगा, एक को छोड़ करके, तो और छोड़ोगे तो डब्लू को छोड़ा आपने तो किसके लिए आया, क्यू के लिए आया, और बोला है किसके, एस के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि एस के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है तो ये हो जाएगा एस, और एस के बाएं से दूसरे स्थान पर हो जाएगा क्यू। या फिर आप कह सकते थे कि ये एस से अगर बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है तो एस कहाँ होगा, इसके दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा होगा। बचा हुआ मेंबर है आपका आर, बचा हुआ मेंबर है आपका आर. क्वेश्चन की बात करें तो पूछा है यू के संबंध में आर की स्थिति क्या है, तो ये हो गया यू, तो एक दो तीन, यानी कि यू के संबंध में अगर आप आर की स्थिति की बात करेंगे या तो क्या हो जाएगा थर्ड टू द लेफ्ट, या तो क्या हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच फिफ्थ टू द राइट. अब दोनों में से जो विकल्प आपको दिया होगा आप उसी के अनुसार क्या करेंगे, आंसर करेंगे। तो यहाँ पे आपको बाएं से तीसरा यानी कि दिखाई दे रहा है option number B. Clear, option number B answer हो जाएगा आपका इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न आपका स्क्रीन पे आ चुका है। अगर बात करें तो ये पजल सेक्शन से आपका क्वेश्चन है ये, और यहाँ पे भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन यानी कि कुछ जानकारियाँ दी गई हैं और उन जानकारियों के आधार पे आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है, और उस स्ट्रक्चर के आधार पे आप क्या करेंगे, पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देंगे। तो मैं यहाँ पे कुछ स्पेस जो आपका रिमेनिंग है, बचा हुआ स्पेस है, उस स्पेस को यूज़ करके यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाने का प्रयास करता हूँ। देखता हूँ इतने में बन जाता है कि नहीं, नहीं तो फिर मैं अलग से एक पेज लेकर के सॉल्व करूँगा इसको। अब यदि हम यहाँ पे बात करें दी गई इन्फॉर्मेशन यानी कि दी गई जानकारी की, तो लिखा हुआ है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ें और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दें। गद्यांश की बात करें तो चार परिवारों ने बनारसी बाग में पिकनिक के लिए जाने का फैसला किया। तो बनारसी बाग में चार परिवार यानी कि कितनी फैमिली है, तो फैमिली है आपके पास फोर, चार परिवार है। क्लियर। पिकनिक के लिए जाने का फैसला किया। जाने से पहले नरही नामक जगह पर मिलने के लिए तैयार हो गए, और मिलेंगे कहाँ पे, तो ये मिलेंगे नरही नामक जगह पे। ठीक है, चलिए ये भी लिख लिया हमने। इसके बाद अगर हम बात करें तो एक परिवार का कोई बच्चा नहीं, यानी कि इन चार को अगर हम डिवाइड करें, इन चार को यदि हम डिवाइड करें तो बोला है कि एक परिवार का कोई बच्चा नहीं, यानी कि जीरो चाइल्ड।
ज़ीरो चाइल्ड, एक परिवार का कोई बच्चा नहीं, जबकि अन्य के पास कम से कम एक बच, एक बच्चा है। बच्चों वाले प्रत्येक परिवार से कम से कम एक बच्चा पिकनिक पर जाता है। यानी कि इन सब की अगर हम इन तीनों की बात करें, इन तीनों की बात करें तो इन तीनों के पास या तो एक या तो एक से अधिक क्या है, चाइल्ड है, और हर एक परिवार से एटलीस्ट एक बच्चा क्या करता है, पिकनिक पे जाता है, तो एटलीस्ट एक बच्चा पिकनिक पे जाता है, एटलीस्ट एक। क्लियर? चलिए अब हम बात करेंगे यहाँ पे अन्य दी गई जानकारियों के बारे में। दो बच्चों वाला परिवार बिना बच्चे वाले परिवार के ठीक पहले आया, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे दो बच्चों वाली फैमिली की, तो ये बिना बच्चों वाली फैमिली के ठीक पहले आती है। अगली इंफॉर्मेशन की बात करें, डी जिनके पास कोई बच्चा नहीं है, सी के परिवार से ठीक पहले पहुंचा, यानी कि ये जो जीरो वाला है ये हो जाएगा आपका डी, और ये सी के परिवार से ठीक पहले पहुंचा तो ये हो जाएगा आपका सी। अगली इंफॉर्मेशन की बात करें तो पी और उसकी पत्नी अपने एकमात्र बच्चे के साथ अंत में पहुंचे। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे मैं इसको मर्ज नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता उसके बारे में भी बात करेंगे। तो पी और उसकी पत्नी, यानी कि पी क्या हो गया, मेल हो गया, और उसकी पत्नी अपने एकमात्र बच्चे के साथ, यहाँ पे क्या है, ओनली चाइल्ड, अंत में पहुंचे। तो ध्यान दीजिए अगर पी की पत्नी सी हो गई तो यहाँ पी अंत में हो जाएगा, लेकिन अगर पी की पत्नी सी नहीं हुई तो पी अंत में आएगा, और अगर पी की पत्नी सी हो गई तो एक बंदा ऊपर कहीं आपका आएगा। क्लियर? यानी कि यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बन रही, इसलिए मैंने उसको अलग से इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन कर लिया है। अगली इन्फॉर्मेशन की बात करें तो लिखा हुआ है क्यू बी का पति नहीं है, यानी कि इसको भी हम नोट डाउन करके लिखेंगे, Q is not married with B, Q is not married with B. और ये चीज़ अभी मैं आपको ब्लड रिलेशन में ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। आगे की इन्फॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो लिखा हुआ है क्यू और एस पिता है, यानी कि क्यू और एस पिता है तो क्यू मेल हो गया, और पिता है तो मतलब इनकी एक संतान होगी, और एस भी पिता है तो एस भी मेल हो जाएगा, और इनकी भी कोई ना कोई क्या होंगी, संतान होंगी। क्लियर? चलिए आगे की इन्फॉर्मेशन की बात करें तो सी और ए की बेटियां एक ही स्कूल में जाती हैं, यानी कि यहाँ हम लिख लेते हैं सी और ए, और इन दोनों की बेटियां क्या करती हैं, सेम स्कूल में पढ़ती हैं। क्लियर? अगली इन्फॉर्मेशन की बात करें तो लिखा है बी डी से पहले आया, बी क्या किया, डी से पहले आया, तो यहाँ भी हो सकता है ऊपर भी हो सकता है। क्लियर? बोला है बी डी से पहले आया, जब वह निश्चित स्थान पर पहुंची तो ए से मुलाकात की, लेकिन ध्यान दीजिए बी डी से पहले आया, लेकिन जब वो पहुंची तो ए से मुलाकात की, यानी कि बी से भी पहले कौन, ए पहुंच चुका है, तभी तो उसने ए से मुलाकात करी, तो यानी कि ए हो जाएगा टॉप पे। अब यहाँ पे आप इंफॉर्मेशन जो आपका पी लास्ट में है और अपनी पत्नी के साथ एक इकलौते संतान के साथ आया हुआ है, तो यानी कि पी मैरिड हो जाएगा किसके साथ में, सी के साथ में, तो ये हो जाएगा आपका पी, पी मेल है, सी फीमेल है, और इनकी इकलौती संतान यानी कि यहाँ पे चाइल्ड कितने हो जाएंगे, एक हो जाएंगे।
फिर एस ने समझाया कि उनका बेटा परीक्षा के कारण नहीं आ सकता था, यानी कि इनका जो बेटा है, यानी कि जो सन है, वो नहीं आया हुआ है। एस का जो बेटा है वो नहीं आया हुआ है। चलिए अब यहाँ पे जो हमने इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन किया उसके आधार पे हम क्या करेंगे, जानकारी को कंबाइन करेंगे, यानी कि मर्ज करेंगे और पूरा एक स्ट्रक्चर तैयार करेंगे जिससे हम पूछे गए प्रश्नों का क्या कर सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं। तो यदि हम यहाँ पे बात करें आपकी जो दी गई जानकारी है, अब यहाँ पे बचा अपने पास ये कि कौन किसके साथ है मैरिड है, तो इन्फॉर्मेशन दिया है कि क्यू बी के साथ है मैरिड नहीं है, क्यू बी के साथ है मैरिड नहीं है तो क्यू बी के साथ है मैरिड नहीं होगा, लेकिन क्यू पिता है तो इट मीन्स क्यू की संतान भी होगी, तो क्यू डी के साथ में भी मैरिड नहीं होगा। बचता आपके पास एक विकल्प कि क्यू किसके साथ है मैरिड होगा, तो क्यू मैरिड होगा ए के साथ में, क्यू मेल हो जाएगा, ए क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। अगली इन्फॉर्मेशन में आपको दिया गया एस भी पिता है, पिता है तो इसका मतलब इनकी भी संतान होगी ही होगी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, और एस एक मेल है तो यानी कि बी क्या हो जाएगी, एक फीमेल कैंडिडेट हो जाएगी। बचता है आपके पास आर, आर का जेंडर से रिलेटेड अपने पास इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं है, तो यहाँ पे देखते हैं जैसे कि लिखा है आर स्थान से बहुत दूर रहता है और वह एक अच्छा गायक है। यहाँ पे अच्छा गायक यानी कि गायिका शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो आप ये कंसीडर कर सकते हैं कि आर एक मेल है। और अगर हम इंग्लिश में बात करें तो ही शी इस तरीके से आपको करके वर्ड वहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देगा। प्रोनाउन में आप समझ सकते हैं कि बंदा मेल है या फीमेल है, वहाँ से भी आप एक गेस लगा सकते हैं। तो यानी कि आर को हम ये कंसीडर करेंगे कि आर एक मेल है और डी क्या है, एक फीमेल है। और अगर हम यहाँ पे कोई जानकारी देखें, डी जिनके पास कोई बच्चा नहीं है तो डी से यहाँ नहीं लगा सकते, बी डी से पहले आया और जब वह निश्चित स्थान पर पहुँची, हालांकि यहाँ आया और पहुँची थोड़ा सा लैंग्वेज का इशू है, लेकिन आप ये कंसीडर कर सकते हैं। देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन में और ऑप्शन का हम प्रेफरेंस के हिसाब से क्या करेंगे, आंसर करेंगे। महिलाओं में कौन तीसरे स्थान पर पहुंची, ये आपसे पूछा गया। अगर हम बात करें महिलाओं में कौन तीसरे स्थान पर पहुंची, तो यहाँ भी देख सकते हैं कि आपको आर ऑप्शन में नहीं दिखाई दे रहा, आपको ऑप्शन में डी दिखाई दे रहा है, यानी कि आप आंसर क्या मार्क करेंगे, डी मार्क करेंगे। क्लियर। अगर हम बात करें अगले पूछे गए प्रश्न की, अगर हम बात करें अगले पूछे गए प्रश्न की, तो यहाँ पे पूछा है आपसे पति और पत्नी का सही जोड़ा कौन सी है, तो सही जोड़ी कौन सी है। तो यहाँ पे बात करें अगर हम पति और पत्नी की, तो एस और डी, तो देखो एस और बी मैरिड है, एस और डी मैरिड नहीं है। पी और सी, तो यहाँ पे यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि पी और सी क्या है आपका, मैरिड है विद ईच अदर। क्लियर, यानी कि बाकी के विकल्प आपके क्या है, गलत है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अगले प्रश्न की। चलिए अगले प्रश्न की यदि हम बात करें तो पूछा है किनकी बेटियां एक ही स्कूल में पढ़ती हैं, तो सी और ए की बेटियां एक ही स्कूल में पढ़ती हैं, ये अपने को पता है। अब सी और ए मैरिड किसके साथ में है ये देख लेते हैं, तो सी मैरिड है आपका पी के साथ में, ए मैरिड है क्यू के साथ में, तो यानी कि पी और क्यू की क्या हो जाएंगी, बेटियां आपका एक ही स्कूल में पढ़ती हैं, ऐसा आपका उत्तर यहाँ पे बनेगा। यानी कि पी और क्यू की बेटियां एक ही स्कूल में पढ़ती हैं, क्योंकि सी और ए मैरिड है किसके साथ में, सी मैरिड है आपका पी के साथ में, क्यू मैरिड है आपका ए के साथ में। क्लियर। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो पूछा है किसके परिवार में निश्चित रूप से एक से अधिक बच्चे हैं, यानी कि डेफिनेटली अगर हम बात करें तो किसके परिवार में एक से अधिक बच्चे हैं, यानी कि ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे एस और बी के परिवार में निश्चित रूप से क्या है, एक से अधिक बच्चा है, तो ये जाएगा आपका एस की फैमिली के साथ में, यानी कि ये आंसर हो जाएगा आपका एस की फैमिली। क्लियर। बात कर लेते हैं हम लोग पांचवें और अंतिम क्वेश्चन की, यानी कि इस पजल से रिलेटेड पांचवें और अंतिम क्वेश्चन की। तो पूछा है पुरुषों में से वह जो दूसरे स्थान पर पहुंचा, तो दूसरे स्थान पे पुरुषों में से कौन पहुंचा, तो दूसरे स्थान पे पहुंचता है आपका एस, यानी कि इसके लिए उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो ये हो गए आपके पांच प्रश्न इस पजल से संबंधित। चलिए एक और पजल हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो अगर हम अगली पजल की बात करें तो बोला है एक समाज में केवल दो प्रकार के लोग रहते हैं, लड़ाकू और कायर। तो यानी कि यहाँ पे दो कैटेगरी हम बना लेते हैं, एक तो हो गया किसका, लड़ाकू के लिए, और एक हो गया आपका किसके लिए, तो एक हो गया आपका कायर के लिए। चलिए अगर हम बात करें लड़ा, तो पूछा है दो कायर, आगे की इंफॉर्मेशन में लिखा है दो कायर हमेशा मित्र होते हैं, यानी कि अगर हम यहाँ पे कायर को बात करें, कायर की बात करें तो कायर प्लस कायर ये हमेशा क्या होंगे, ये हमेशा होंगे मित्र, यानी कि फ्रेंड। चलिए अगली इंफॉर्मेशन की बात करें तो एक लड़ाकू और एक कायर हमेशा दुश्मन होते हैं, यानी कि अगर हम यहाँ पे बात करें एक लड़ाकू और एक कायर जो है वो हमेशा क्या होते हैं, ये होते हैं हमेशा दुश्मन। फिर आपको दिया है जानकारी लड़ाकू एक दूसरे के प्रति उदासीन है। लड़ाकू क्या है, एक दूसरे के प्रति उदासीन है, यानी कि अगर हम बात करें लड़ाकू प्लस लड़ाकू की तो ये क्या हो जाएंगे, ये दोनों मिलकर के हो जाएंगे उदासीन, यानी कि इनका बहुत ज़्यादा आपस में कोई लेना देना नहीं है, ना तो अच्छे दोस्त ना तो दुश्मन। क्लियर। चलिए आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें, यदि ए और बी शत्रु हैं, चलिए भाई ये भी अच्छी बात है, ए और बी शत्रु हैं तो ध्यान दीजिए, अब इसी में हम क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन को फिल करेंगे। बोला है ए और बी शत्रु हैं, तो यानी कि या तो ए क्या होगा, कायर होगा, या तो क्या होगा, बी कायर होगा, या तो ए लड़ाकू होगा या तो बी लड़ाकू होगा। अगर यहाँ पे बी होगा तो यहाँ पे ए होगा, यहाँ पे बी होगा तो यहाँ पे ए होगा। इस प्रकार से आप इसको क्या करेंगे, फिल करेंगे, यानी कि दोनों एक ही कैटेगरी में नहीं होंगे। फिर बोला है सी और डी मित्र हैं, तो ऑब्वियस सी बात है सी और डी मित्र हैं तो दोनों क्या होंगे, कायर होंगे, यानी कि यहाँ पे भी सी होगा और यहाँ पे भी डी होगा। ठीक है, अगली इंफॉर्मेशन की बात करें तो ई और एफ एक दूसरे के प्रति उदासीन है, यानी कि ये हो जाएगा ई और ये हो जाएगा एफ, यानी कि दोनों उदासीन हैं तो दोनों क्या होंगे, लड़ाकू होंगे। अगली अगर हम इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला है ए और ई शत्रु नहीं है। ए और ई शत्रु नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है, ए अगर यहाँ होता तब तो ये पक्का क्या होते, शत्रु होते। इट मीन्स ए और ई शत्रु नहीं है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए यहाँ पे हो जाएगा और बी यहाँ पे हो जाएगा। अब देखोगे तो आप ए और ई शत्रु नहीं होंगे क्योंकि ए और ई क्या है, दोनों लड़ाकू की कैटेगरी में है, तो दोनों क्या हो जाएंगे, उदासीन हो जाएंगे।
क्या आगे और कोई जानकारी दी गई है? जबकि बी और एफ क्या है, जबकि बी और एफ क्या है, शत्रु हैं, तो इसका मतलब बी कायर की कैटेगरी में आ जाएगा, एफ लड़ाकू कैटेगरी में आ जाएगा, और एक लड़ाकू और एक कायर क्या होते हैं, आपस में शत्रु होते हैं। तो निम्नलिखित में कथनों में कौन सा सही है? यहाँ पे आपको कुछ कथन दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन सा कथन यहाँ पे सही है। तो अगर हम बात करें दिए गए कथनों की, तो पूछा है बी, सी और एफ कायर है, यानी कि बी, सी और एफ कायर है, तो गलत है पहला कथन, तो यहाँ पे गलत हो रहा है आपका। दूसरे कथन की बात करें तो ए, ई और एफ लड़ाकू हैं, ए, ई और एफ क्या है, लड़ाकू हैं, तो दूसरा कथन आपका सही हो रहा है। तो यानी कि यहाँ पे आपका जो सही विकल्प बनेगा वो बनेगा आपका विकल्प बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। इसी तरह से आप प्रैक्टिस करते रहिए, आप क्वेश्चंस बनाते रहिए, और जहाँ पे भी आपको लगता है कि कुछ डाउट है वह आप हमसे क्या कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।